गाइस, अगर हमें बोलना हो खाना तो दूर उसने मुझे पानी तक नहीं पूछा, या फिर बात करना तो दूर उसने मुझे देखा तक नहीं, तो इस तरह के सेंटेंसेस को कैसे ट्रांसलेट करते हैं, let's have a look at it.
Intro.
इस तरह के सेंटेंसेस को ट्रांसलेट करने के लिए हम अपने सेंटेंस में यूज़ करते हैं let alone. इसका मतलब होता है दूर की बात है या फिर छोड़ो। तो चलिए जैसे कुछ एग्जांपल्स लेते हैं। खाना बनाना तो छोड़ो, उसे तो चाय भी बनानी नहीं आती। या फिर इसको ऐसे भी बोल सकते हैं, खाना बनाना तो दूर की बात है, उसे तो चाय भी बनानी नहीं आती। She didn't even know how to make tea, let alone cook food. यहाँ पर हम खाना बनाना तो छोड़ो या फिर खाना बनाना तो दूर की बात है, इसको हम ट्रांसलेट कर रहे हैं let alone cook food. और नोटिस करने वाली बात यह है, यहाँ पर let alone के बाद हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ करते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, कार चलाने की तो दूर की बात है, वह तो साइकिल भी नहीं चला सकता। तो इसको हम ट्रांसलेट करेंगे he can't ride bicycle let alone drive a car. खाना तो दूर की बात है, उसने मुझे पानी तक नहीं पूछा। He didn't even ask me for water let alone food. बात करना तो दूर की बात है, उसने मुझे देखा तक नहीं। She didn't even have a look at me let alone talk. अब आपको क्या करना है, वीडियो को यहाँ पर पॉज करके आपके लिए एक सेंटेंस है, रोना तो दूर की बात है, उसने कुछ कहा ही नहीं। या फिर इस सेंटेंस को इस तरह से भी बोल सकते हैं, रोना तो छोड़ो, उसने कुछ कहा ही नहीं। तो इस सेंटेंस को इसी सेंटेंस स्ट्रक्चर का यूज़ करके ट्रांसलेट करके मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। चलिए अगले स्ट्रक्चर के बारे में बात करते हैं। जैसे कुछ सेंटेंसेज हैं, थोड़े समय के लिए मैं यह सुनकर हैरान हो गया, थोड़े समय के लिए मैंने सोचा कि हमारा एक्सीडेंट हो गया, थोड़े समय के लिए वह डर गया। इस तरह के सेंटेंसेस को ट्रांसलेट करने के लिए एक फ्रेज़ है for a fraction of second, या फिर आप इसे ऐसे भी बोल सकते हैं फॉर अ फ्लीटिंग मोमेंट। चलिए कुछ एग्जांपल्स लेते हैं। थोड़े समय के लिए मैं यह सुनकर हैरान हो गया, इसको आप बोल सकते हैं for a fraction of second I freaked out hearing it, या फिर इसको ऐसे भी बोल सकते हैं for a fleeting moment I freaked out hearing it. थोड़े समय के लिए मैंने सोचा हमारा एक्सीडेंट हो जाएगा। For a fleeting moment I thought we would meet with an accident. थोड़े समय के लिए मुझे लगा कि वह गिर जाएगा। For a fleeting moment I felt he would fall down. कुछ ऐसे भी सेंटेंसेस होते हैं, थोड़े समय के लिए वह डर गया। For a fraction of second he got scared, या फिर ऐसे भी बोल सकते हैं for a fleeting moment he got scared. अगले स्ट्रक्चर के लिए कुछ सेंटेंसेस हैं, जैसे ना चाहते हुए भी मुझे वहाँ रुकना पड़ा, या फिर ना चाहते हुए भी मुझे बच्चे को डांटना पड़ा। इस तरह के सेंटेंसेस को ट्रांसलेट करने के लिए एक एडवर्ब है Unwillingly. इसका मतलब होता है ना चाहते हुए भी या फिर बेमन से।
तो चलिए कुछ एग्जांपल्स लेते हैं। ना चाहते हुए भी मुझे वहाँ रुकना पड़ा, I had to stay there unwillingly. ना चाहते हुए भी उसने मेरी प्रशंसा की, मतलब उसका मन नहीं था मेरी प्रशंसा करने का या फिर तारीफ़ करने का, मतलब उसने बेमन से मेरी प्रशंसा की। He praised me unwillingly. ना चाहते हुए भी मुझे बच्चे को डांटना पड़ा, I had to scold child unwillingly. ना चाहते हुए भी मैं उसके बेजान या फिर घटिया जोक पर हंसा। इसके लिए आप बोल सकते हैं I laughed at her pathetic joke unwillingly. Next one is, अगर हमें कुछ ऐसे सेंटेंसेस बोलने हो, इसमें रोने वाली क्या बात है, इसमें हंसने वाली क्या बात है, इसमें शर्माने वाली क्या बात है, तो इस तरह के सेंटेंसेस के लिए एक स्ट्रक्चर है व्हाट्स there to. इसके बाद हम उस चीज़ को ऐड कर देंगे जो हमें बोलनी है। जैसे कुछ एग्जांपल्स लेते हैं, इसमें रोने वाली क्या बात है, व्हाट्स there to cry. इसमें हंसने वाली क्या बात है, व्हाट्स there to laugh. इसमें मुंह लटकाने वाली क्या बात है, what's there to have a long face. इसमें शर्माने वाली क्या बात है, व्हाट्स there to shy. अगर हमें कुछ इस तरह के सेंटेंसेस बनाने हों जो भविष्य में बहुत जल्द होने वाला है, तो इसके लिए हम एक फ्रेज यूज़ कर सकते हैं इन the near future. इसका मतलब होता है भविष्य में बहुत जल्द। चलिए कुछ एग्जांपल्स लेते हैं। भविष्य में मैं बहुत जल्द अपना खुद का बिजनेस शुरू करूँगा। I will start my own business in the near future. मेहनत करते रहो, भविष्य में बहुत जल्द तुम्हारी तरक्की कर दी जाएगी, मतलब तुम्हारा प्रमोशन हो जाएगा। तो इसके लिए आप बोल सकते हैं keep working hard, you will be promoted in the near future. भविष्य में बहुत जल्द तुम इस आदत के आदी हो जाओगे, मतलब you will be habituated to this habit in the near future. So that's it guys for this video. I hope आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ नया जरूर सीखने के लिए मिला होगा। तो गाइस आपके लिए होमवर्क है, आपके सामने दो वर्ड्स हैं, ईजी गोइंग एंड नेगोशिएट। इन दोनों वर्ड्स की मीनिंग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। And don't forget to hit the like button. Thank you so much for watching this video. I will catch you in the next video. Take care.